एक दिन रोहन इस्किंग करने गया था जब वहाँ से वापस लवटा तो उसने देखा कि उसके घर पर कुछ किंती सामान चोरी हुआ है जब जासूस मेहुल ने घर के बाहर चोरों के पैरों के निसान देखे तो उसका सग रोहन के परिवार वारों पर गया और उसने उसने पूछ ताश की रोहन के चाचा ने कहा जिए उनके पैर में चोट है और वह विलचेयर का उप्योग करते हैं वह चोरी नहीं कर सकते उसकी बहन ने कहा मैं अपने घर पर थी मुझे कुछ नहीं पता उसकी चाची ने कहा मैं अपने घर को क्रिसमस के लिए सजा रही थी अब मेहुल को चाचा चाची और बहन में से ही किसी एक चोर को पकड़ना था अब वह सोचने लगा कि कैसे पकड़ा जाए पेरों के निसान के साथ लकड़ी के निसान थे जो लकड़ी की मदस से चोरी करने आया था रोहन के चाचा के पेरों में चोड़ थी इसलिए वह चोर है